तो आज का जो टॉपिक है हमारा फाइल से रिलेटेड, उस टॉपिक का नाम है FONTS fonts. ठीक है, FONTS fonts. Okay, अभी थोड़ा सा समझेंगे फॉन्ट्स क्या होते हैं ताकि आपको जिंदगी भर याद रहे कि FONTS fonts क्या होता है। फॉन्ट्स देखिए हम किसे कहते हैं, जितने भी टेक्स्ट और स्टाइल्स हैं, टेक्स्ट स्टाइल्स जो मैं लिख रहा हूँ, जो आपको यहाँ नजर आ रहे होते हैं मेन्यूज में, ये FILE लिखा हुआ है, ये सारे स्टाइल्स लिखे हुए आ रहे हैं। जहाँ जहाँ भी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर आपको दिख रहे होते हैं टेक्स्ट स्टाइल्स, इनको हम कहते हैं FONTS fonts. ठीक है, ये फॉन्ट्स आपको कहाँ मिलते हैं? ये फॉन्ट्स आपको फॉर्मेट के मेन्यू में जाके नोटपैड में मिलेंगे, फॉन्ट के डायलॉग बॉक्स में। जैसे ये फॉन्ट का डायलॉग बॉक्स आप अपने सामने खोलेंगे तो इस डायलॉग बॉक्स में आपको यहाँ लिखा आएगा FONT font. इस फॉन्ट में जितने किस्म के राइटिंग स्टाइल्स हैं वो पहले से बने बनाए इसके अंदर मौजूद हैं। आप इसमें उनको पहचान सकते हैं उनके नाम से। जैसे ये स्टाइल है hobo style, hobo style, hobo STD इस फॉन्ट का नाम है। और अगर आप ये चूज करेंगे तो ये इसका सैंपल दिखा रहा है कि ये आपको कैसा दिखाई देगा टेक्स्ट, ऐसा टेक्स्ट दिखाई देगा। यहाँ से उस फॉन्ट के साइज को आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं और हर फॉन्ट को तीन तरीके से आप व्यू कर सकते हैं। एक तरीका है बोल्ड, मतलब गहरा और मोटा, फिर एक है मीडियम, पतला नॉर्मल, फिर है बोल्ड ऑब्लिक, मतलब मोटा और टेढ़ा, मीडियम ऑब्लिक। इसके अलावा कुछ फॉन्ट में इस तरह से भी आपको दिखाई देगा, जैसे सबसे कदीम फॉन्ट जो इसके अंदर है एरियल। अगर एरियल में देखें तो एरियल हमें मिलता है रेगुलर यानी कि सीधा बारीक, इटैलिक टेढ़ा, नैरो इटैलिक पतला और टेढ़ा, बोल्ड मोटा और ब्लैक बहुत ज्यादा मोटा। तो इस तरीके से आप उसके डिफरेंट स्टाइल्स में उसको व्यू कर सकते हैं। वेदर आपको जो भी स्टाइल पसंद आता है ओके करें, आपका फॉन्ट उस तरीके से स्क्रीन पे नजर आने लग जाएगा। दोबारा जाइए फॉन्ट में और यहाँ से इसके साइज को हम एक्सटेंड कर लेते हैं और इसको ओके कर लेते हैं। तो ये देखें अब आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देने लग जाएगा। इसके अलावा अगर आप और भी स्टाइल है फॉन्ट्स के इसमें सर्च कर सकते हैं। जैसे ये मास्क फॉन्ट है, क्लिक करेंगे, ओके करेंगे तो ये देखिए ये फॉन्ट ऐसा नजर आएगा। और भी फॉन्ट है इसके अंदर, जैसे MD symbols font है, ये सिंबल्स का फॉन्ट है, एम्परजेंट फॉन्ट है, इस पर क्लिक करेंगे तो ये फॉन्ट आपको ऐसा दिखाई देने वाला है। तो यहाँ से आप इसके फॉन्ट्स को चेंज कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं, जैसे चाहें व्हाटएवर you want वो आप यहाँ से कर सकते हैं।